दोस्तो सुतुर मुर्ग को दुनिया की सबसे बड़ी पच्छी के रूप में जाना जाता है साथ ही या प्रित्वी पर इकलोती पच्छी है जिसकी आख उसके मस्तिक से बड़ी होती है इसी वज़ा से या पच्छी लगभग 4 किलो मीटर दूर तक आसानी से देख सकती है इससे भी बड़ी चौकानी वाली बात या है कि जरूरत पढ़ने पर सुतुर मुर्ग का कार्निया हम इंसानों के कार्निया से बदला जा सकता है तो चलिए आज की इस वीडियो में सुतुर मुर्ग के बारे में ऐसे ही कुछ आश्चा जनक बाते जानते हैं इस पच्छी का अंडा पिर्थवी पर मौजूद किसी भी जीव के अंडे के तुलना में सबसे बड़ा और मजबूत होता है जो लगभग हमारे हथेली जितना छेंच लंबा और एक से दो किलोगराम उजनका होता है जो 220 किलोगराम के भार को लंबो अता और 120 किलोगराम के भार को चैते जरूप से सहन कर सकता है इसी वज़ास से हम इनसान उस पर बेहिचक खड़े हो सकते हैं जिस काण इसे तोडने के लिए लोग आमतौर पर हथाओडे का इस्तेमाल करते हैं इसके अधरिक सुतुर मुर्ग का एक अड़ा 24 मुर्गी के अड़े के बराबर होता है जिस करण आप एक बार में सुतुर मुर्ग का एक अड़ा नहीं खापाएंगे 2. सुतुर मुर्ग पच्छी होने के बावजूद भी उड़ नहीं सकते क्योंकि परकिर्द ने इन्हें भले ही 2 मीटर बड़े पंक दिये हैं पर इनका पंक इनके 140 किलोगराम वजनी सरीर को उठाने में आसमर्थ होता है 3. सुतुर मुर्ग पच्छी ना तो पूरी तरह से साकाहारी होती है और ना ही मांसाहारी ये पौधों के साथ कीड़ों को भी खा लेते हैं लेकिन जादातर सुतुर मुर्ग साकाहारी ही होते है 4. उट की तरह या पच्छी भी बिना पानी पिये लंबे समय तक जिंदा रा सकती है अईसा इसलिए क्योंकि ये अपने भोजन से ही जादातर पानी की कमी को पूरा कर लेते हैं लेकिन जहाँ इनहें पानी मिलता है यह उन्हें पी भी लेते हैं और उसमें नहा भी लेते है 5. जिस तरह लोग घोड़े की सवारी करते हैं उसी तरह अफरीका महादीब पर सुतुर मुर्ग की सवारी काफी पापुलर है अगर कभी आप वहां जाईएगा तो सुतुर मुर्ग की सवारी का आनंद जरूर उठाईएगा 6. इनका सरीर बहुत तंदुरूस्थ होता है इन्हें बीमारियों का खत्रा नहीं होता जिस कांड या पच्छी जंगल में 30-40 वर्षों तक और चुड़िया घर में 70 साल तक आसानी से जीवित रा सकती है 7. सुतुर मुर्ग के पंख बहुत ही सुन्दर होते हैं जिन्हें लोग बहुती चीजों को बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं 8. सुतुर मुर्ख पच्छी के दात नहीं होते इसी वजा से इन्हें अपने भोजन को पचाने के लिए कंकर पथर को निगलना पड़ता है 9. सुतुर मुर्ख पिर्थवी पर उन चुनिंदा जीयों में से एक हैं जो अपनी नीद खड़े होकर ही पूरी कल लेते हैं इस दवरान या पच्छी अपने गर्दन को सीधी रखता है और आखे खुली हुई रखता है ताकि या अभास होकी वे जाग रहे हैं 10. आज के समय में काफी बड़े पैमाने पर सुतुर मुर्ख को उनके मांस के लिए मारा जा रहा है फिर भी इस पच्छी को बिलुक्त होने का कोई खतरा नहीं है क्योंकि इस पच्छी को लोग काफी बड़े पैमाने पर पाल भी रहे हैं